नमस्कार आप देखरें अपना उतर प्रदेश और मैं हूँ आपके साथ जाकृति खंत्वार रुकरिंगे खबरों की ओर लगनो उश्व अधाले का सरसेटवा दिक्षांत समहारों का आज आयूचन किया गया जिसमें 1,6,634 चात्र चात्राओं को डिग्री दी गई इसके साथ ही 110 मिधावियों को और 196 मेडल भी दिये गए समहारों के अध्यक्षता कुलाधिपती और राच्रपाल आनंदी बेन पटेल ने की तो वहीं उट्र सिक्ष्रा मंत्री योगेंद रुपाध्याई और राच्र मंत्री रच्णी तिवारी विशिष्ट अथिती के रूप में मौचूद रही ये तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं लग्णों विश्व विथ्याले की समाजवादी पार्टी ने जम्मो कश्मीर में वथान सभा चुनाव लड़ने का एलान किया था जिसके चलदेर अविवार को समाजवादी पार्टी के उर से उमीदवारों की पहली सूची डारी की गई पहली सूची में समाजवादी पार्टी ने 20 सीटों पर उमीदवार उतारने का एलान किया है और ये तस्मीरी भी आपको दिखा रहे हैं ये सूच्री है जिसमें उम्मिद्वारों के नाम का एलान किया क्या है देश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनी है समाजवधी पार्टी का जनाधार आदर्णी अखले शादुजी के नेत्वत में बढ़ा है जम्मु कश्मीर में समाजवधी पार्टी का संगठन मदबूत है समाजवधी पार्टी ने अपने प्रत्याशी जम्मु कश्मीर में उता रहे हैं और समाजवदी पार्टी की तैयारी बहतर है, हम अपनी जो हमारी विचार धारा है, जो हमारे काम हैं, उनको लेके कश्मीर की जनता के बीच में कहें, जब धारा 370 की बात थी, जब कश्मीर में उन समस्याओं के लिए जो आम आदमी की समस्याओं थी, जो लोकतंत को लेके सम आदरनी अकले शादो जी ने सदन में भी उस बात को उठाया था और समाजवधी पार्टी को भरूसा है कि जम्मू कश्मीर के चुनों में समाजवधी पार्टी को सफलता मिलेगी समाजवधी पार्टी मिल के सरकार बनाईगी और बांदा से बड़ी खबर करूख करेंगे बड़ी खबर आपको बता दे माफिया मुखतार अंसारी की मौत की मामला ये बड़ी जानकारी सामने आ रहा है Magisrael Janch में Heart solo से मौत की पुष्टी हुई है ये बड़ी खबर आपको बता रें दरसल मौत के कारणों को लेकर जांच हुई थी और अब इस Janch में Heart अट से मौत की पुष्टी हुई है ये बड़ी जानकारी बान्दा से सामने आ रही है आपको ये भी बता दें कि आडियम के अध्यक्षता में एडियम मांधा ने इसकी जांच की थी 28 मार्च को रानी दुर्गावती मेडिकल में मौत हुई थी और अब जिसके बाद इस पूरे माहमे पर जांच बिठाई गई और अब जांच में भी माफिया मुखतार अंसारी की मौत हार इटेक से हुई है इस बात की पुष्टी हो चुकी है ये बड़ी खबर बड़ी जांखारी आपको बतारी दरसल मौत के कारणों को लेकर मजिस्ट्रियल जांच हुई थी और डियम की अध्याक्षता में एडियम बांदा ने इस मामले की जांच की थी रानी दुरगावती मेडिकल में मुखतार अंसारी की मौत हुई थी और अब जांच में हाटटेक से मौत की पुष्टी हुई है यह बड़ी खबर बड़ी जांचारी मुखतार अंसारी की मौत के बाद कई तरीके की सवाल भी खड़े किये गए थे उनकी मौत को लेकर के भी कई सवाल उठे थे और जिसके बाद इस पूरे मामले की जांच की गई अब जाच में भी माफिया मुख्तार अंसारी की मौत का कारण हाट टेक बताया क्या है ये बड़ी खबर जाच में हाट टेक से मौत की पुष्टी हुई है ये बड़ी खबर बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं बांदा से इस वक्त किये बड़ी अपडेट दियम के अध्यक्षता में एडियम बांधा ने स्वामले की जाच की थी तो वही खबरों में आके बढ़ेंगे चाहां वहराइच में आदम खोर भेडिये का आतंक खत्म होने का नाम नहीं ले रहा यहां मुखे मंत्री योगी आदितिनाथ की दोरे के बाद एक बार फिर भेडिये ने 11 साल के बच्चरे इमरान पर हमला कर दिया जानकारे के मुताबिक इमरान अपने परिवार के साथ घर की छट पर सो रहा था तब ही भेडिये ने बच्चरे पर हमला कर दिया भेडिये के हमले में बच्चे के गले में गंफिर चोटाई है आपको बताज़ें कि 110 गाउ में ओपरेशन फेडिया पिछली कई दिनों से चलाया जा रहा है वन विभाग की कई टीम, पुलिस और पीसी के जरवान फिस ओपरेशन में शामिल है प्रशासन के करमचारी भी लगातार लगे हुए है लेकिन पावजूद इसके जो भेडिया है उसका अतंक लगातार चारी है हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ खुद बहराईश दोरे पर आये थे और उस दोरान वो पीडितों से मुलाकात करनी के लिए भी पहुंच रहे थे लेकिन अब उनके दोरे के बाद एक बार फिर 11 साल के बच्चे पर फेडिये ने हमला किया है हम कहीं जंगल में एको टूरिजम जहां पर चलता है जैसे कतरनिया में है या दुदवा में है तो जब भी हम सफारी के लिए निकलते हैं तो हम खुले में खुली जिप्सी में बैठते हैं सफारी करते हैं कभी तेदुआ या कोई बार या कोई भी जानवार हाथी छोड़ करते हैं क्योंकि हाथी कभी उसकी हड़ ज्यादा होती है हम इसलिए खुली जिप्सी में बैठ कर जाते हैं क्योंकि कभी अपने हाइड से ऊपर कोई बेठा हो, चाहे ऊपर कोई खड़ा हो, चाहे लेटा हो, अपने हाइड से बहुत ऊपर की चीजों पर वो कभी न सिकार करता है, न आकरमण करता है. कुछ ठीक है, हाँ डाक्टर है, पहने ले दोवे करेंगे हैं, और दो कुछ बताई में आई हैं, तौलिया से और फिर कपड़ा से उसको उसकाया, लखी नहीं भागा, फिर लाठी रन्ना उठाया तब भागा उसनी, तो दूसरी के चछत पे जाके फिर उतर गया, उच्छा फिर हम उपर पहुँचे, तो देखे, खुन निकल ला था, ज्यादा नाखुन वा खुन लग गये थे उसके, फिर वहाँ से महाँ सी अस्पताल में आए, वहाँ से रिफर किया, फिर बहराईज में आ रहे हैं, इत्था ना, मेरा नाम को इमरान है, वहाँ इमरान है उसको. और श्रीरुक कलते हैं बड़ी खबर क्यों, लखनाओ से बड़ी खबर आपको बता दे, इस वक्स कि ये बड़ी खबर, बड़ी शानकारी, एद मिला दुनवी पार, लखनाओ में चश्न का प्वाहूल, लखनाओ के कई लाकों को रोश्णी से जगमग सजाया गया है, इस जुलूस निकाला जा रहा है, जुलूस में बड़ी संख्या में मुस्लिम धर्म गुरु भी शामिल हुए, महिलाएं, बच्रे और बुजुर्ग बड़ी संख्या में जुलूस में शामिल हुए और जुलूस के रास्ते पर फारी पुलिस पोर्स की तैनाती भी की गई है, ये बड़ी खबर, और शली अब रुख कर लेते हैं ताबर तोड़ खबरों क्यों, बारा बंकी में उफान पर सरीवनोधी के धारन क्या रोत रूप, नेपाल के पानी ने मच्वाया हाहा कार, तठवर्टी गाउं में इस्तच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् सभा में संगोष्टी का आयूटन, समौके पर कई पंडेतों और कथा वाच्च्च्च्च रही मोधी, त्रियाक्जाच में रूटवेज बस में मिला बस कंडेक्चर का श्रव हाट एटेक बताया जा रहा मोस्का कार, परुखाबाद में माफिया नुपमदूबे के भाई क परुखबाद में नावालिक छात्रा के साथ युवक ने चाकू की नोख पर किया दुशकर्म, पोटो वारल करने की धमकी देकर करता था ब्लाक्टी बरेली में रेल्वी ट्राक पर मिला युवक का शव पुलिस की कारिवाई से परिवार नाराज उचित कारिवाई ना करने का हुआ रामपूर पोच्चे केरल के राजरपाल आरिफ मुहम्मद खान मीडिया से बातशीत के दौरान वक्व अमेंडेंट बिल पर बोड़ कुषी नगर में पुलिस पिटाई से आरूपी युवक की बहुत सुष्रा मिलने से ग्रामिनों में नाराज अलिगर्ड में विश्ली विफाक यदिकारी पर हुई बड़ी कारेवाई चित इंचुलियर समीप सास लोकों पर नई लाइन विछाने कुले कर घूटाले का मिर्जापूर में दस पुरोहितो पर शांती भंग का मुकदमा दर्ज प्रस्वासा कर प्रशासन से उठाई सवार मिर्जापूर में तेजी से बढ़ रहा गंगा का चलस्तर जिला प्रशासन ने बढ़ प्रभावित लाकों का किया निरिश्ट बारबंखी में लवजरहात का मामला पुलिस ने ब्लाक मेल करने वाले आरोपी को पकड़ा गॉंडा में घागरा नदी में नहने गई युबती डूबी बचाई गई दो महिलाओं की जान एक महिला की हुई मौत दो को निकाला किया पा बारबंखी में अख्यात चोरों ने महिला पर किया हमला चाखू से महिला के गली पर किया वाल तिरूसाबाद में डॉक्टर के इलाज से युविती की मौत परिशनों ने किया हंकामा डॉक्टर की निक छोड़कर परा बलिया में बदमाश्चों के होस से बुलंद युवक पर चाखू से किया वार परिशनों ने युवक को अस्पताल में कराया भूँ मथुरा में दो बाइकों की आमने साहने भिडन्त सूच्टरा पर पहुंच्टी पुलिस माहने की चाच्च में चोटी बखबत में विद्यूत लाइन सही करा रहा लाइन मैन छुलसा हाथ से की तस्वीरे CCTV कैमरे में क्या मथुरा में निर्माणा धीन मकान पर चला बुल्डोजर बेना नोटिस अवैर निर्माण पर की गई कारेवाई कानपूर देहाथ में मंधिर दश्चन के लिए गई चार नावालिक चात्राएं होई लापता पुलिस लापता चात्राओं की तलाश में चुटी अलिगड में विश्ली के ट्रांसपार्मर में लगी आग तारों की चपेट में आकर युवक जुल्सा परिचलों ने उप्चार के लिए पहुँचाया अस्पता परुखाबाद में संदिग्द परिस्तियों में युवक ने गोली मार कर किया आत्म हत्या बोके पर पहुचे पुलिस माहले की जांच में चुटी मुखि मंत्री योगी आदितनाथ आज त्रपुरा दौरे पर रही और जोरान उन्हों ने त्रपुरा में सिदेशवरी मंदिर का उद्खाटन किया और साथी आपको बता दें कि तरपुरा की वो तस्वीरे भी सामने आई जहाँ पर वो सिदेश्वरी मंदिर में पहुंच रहे और जोरान वो उदखाटन और साथी वहाँ पर पूजार्चना करते हुए भी मिज़र आएंगे आपको यह तस्वीरे भी दिखा रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ तरपुरा में मौजूद और साथी उर्हों ने तरपुरा में व्रिक्षार उपन भी किया सिदेश्वरी मंदिर का उदखाटन किया किया और फिरहाले तस्वीरे सामने आ रहे है जा बराखतल में सिदेश्वरी मंदिर का उदखाटन किया किया है तरपुरा की लाइफ तस्वीरे भी आपको दखा रहे हैं तो आज तरपुरा में मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने सिदेश्वरी मंदिर का उदखाटन किया है फिलाल मंच की तस्वीरे भी आपको द गाटन किया क्या है मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने मंदिर का उद्खाटन किया है सिदेश्वरी मंदिर जोकी त्रपुरा के 12 कथल में स्थित है और आज मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने इसका उद्खाटन किया है मंच पर आसीन हमारे परम पोचे स्वामी चितर अंजन महाराची का अब हम पगडी से उनका भिनंदन करेंगे जिसे पहनाने के लिए मैं मंच पर आमंतर करना चाहूंगी शेनाम दीपक कुमार सिन्हा पुथीवा वेलफर सोसाइटी तो मुख्य मंतरी योगी आदितनाथ मंच पर मौचूद हैं और ये तरस्फीरे भी आपको दिखाना हैं तृपुरा की दरसल तृपुरा में आज मुख्य मंतरी योगी आदितनाथ ने सिध्धेश्वरी मंदर का उदखाटन किया है और ये तस्वीरे सामने आ रहे हैं लाइक तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं तो मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ आज त्रपुरा दोरे पर हैं और त्रपुरा के 12 कथल में उठोने सिदेश्वरी मंदर का उद्खाटन किया साथी साथ उठोने व्रिक्षार उपन भी किया और फिलाल ये तस्वीरे भी सामने आ रहे हैं आपसे कुछी दिर में मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ संबुधन भी करेंगे और ये तस्वीरे फिलाल लगातार आपको दिखा रहे हैं त्रपुरा की आज मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ त्रपुरा दोरे पर हैं औ त्रिपूरा में उन्होंने सिदेश्वरी मंतिर का उद्गाटन किया है मंच की तस्वीरे आपको लगातार दिखा रहे हैं ट्रीवी स्क्रीन पर त्रिपूरा से ये तस्वीरे सामने आ रहे हैं और शाल ये बुलेटन फिलाल के बस इतना ही आपके रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए